5 जून उन्नीस सौ इक्यावन। रानी लक्ष्मीबाई और रानी इंदुमती दो महीने यहाँ रहकर अपने घर ग्वालियर और बंबई आदि को फ्रंटियर मेल से रवाना हो गईं। उनके प्रेम की यह हालत देखी जो बूरे का ढेर ढीलवा डिपो से लाया गया था, उस पर सारी संगत के साथ पिछले चार दिन हर शाम सेवा करने जाती और उनको बार बार कहकर हटाना पड़ता। हुजूर सरदार बहादुर जी की तबीयत पहले से अब अच्छी होती जा रही है। गर्मी का जोर बढ़ रहा है। अब तक तो मौसम सुहावना ही रहा। हर रोज शाम के साढ़े पाँच बजे से साढ़े छः सात बजे तक सत्संग होता है। उसके बाद कोई सेवा हो तो वह की जाती है। अमृतसर में सत्संग, दस जून उन्नीस सौ इक्यावन। आज इतवार को सुबह के आठ बजे से पहले ही हुजूर कार में अमृतसर सत्संग घर के लिए रवाना हुए और नौ बजे से पहले सीधे सत्संग घर मजीठा रोड पर पहुंचे। बहुत सी संगत आ चुकी थी और कुछ आ रही थी। दरबारी दास उडारू खड़ा होकर सत्संग में शब्द पढ़ रहा था, तुम शरणाई आया। सरदार बहादुर साहिब पहले तो सीधे निचली मंजिल में अपने आराम के कमरे में तशरीफ ले गए और वहां लोगों से बातचीत करके सत्संग पंडाल में पधारे। पहले तो बड़ा खोलकर समझाया कि संत महात्माओं की खोज से क्या-क्या नतीजे निकले हैं। पहला, खुदा है। दूसरा, वह केवल मनुष्यों को मिलता है। तीसरा, मनुष्य को भी अपने अंदर से मिलता है, मंदिरों, मूर्तियों, उजाड़ों और पहाड़ों में नहीं मिलता। चौथा, अपने अंदर तीसरे तिल में रूह इकट्ठी करने से उसका पता चलता है। पांचवां, जब तीसरे तिल में रूह इकट्ठी हो जाए तो वह शब्द यानी आवाज़े आसमानी को पकड़ने से मिलता है, जो उस समय वहां रूह को अनुभव होती है। छठा, अगर परमात्मा की इच्छा किसी को अपने साथ मिलाने की होती है तो वह उसको गुरु और शब्द यानी नाम से मिला देता है। इसके बाद श्री गुरु ग्रंथ साहिब राग मारू महला एक का शब्द लिया गया। कर रहो रे मन मुगद इयाने, राम जपो अंतर्गत ध्याने, लालच छोड़ रचो अपरंपर, एवं पावो मुक्त द्वारा है। यानी गुरु नानक साहिब मुक्ति का रास्ता बताते हैं कि मन को रोककर अपने अंदर रखो, उसको संकल्प और विकल्प से रोको और अंतर में जो राम यानी शब्द है, जो सब जगह रमा हुआ है, उसको सुनो और ध्यान देकर सुनो, लालच को छोड़ो। अगर यह रास्ता धारण नहीं करोगे तो फिर यमदूत मृत्यु के समय तुम्हारी जान निकालेंगे, दुख तुमको आकर घेर लेंगे।
फिर दोबारा विनती करते हैं कि हे मन, राम नाम जप, यही असलियत है और जप, तप, संयम सब कर्मों का सार यह है कि अहनिस राम रहे हो रंग राते। मगर गुरु के उपदेश के मुताबिक यह काम करो, यानी राम नाम गुरबचनी बोलो। गुरु भी कौन हो? पहुंचा हुआ पूर्ण गुरु हो, उससे मति लेकर अपना असली देश खोज लो, जहां से तुम्हारी रूह दुखों के इस संसार में आई थी, तब फिर गर्भ में जाना नहीं होगा। सच तीरथ नावो, यानी सच्चा तीर्थ क्या है? फरमाया है, तीरथ नावन जाओ, तीरथ नाम है। नाम को सुनो, यही सच्चे तीर्थ में नहाना है। नाम और शब्द एक ही वस्तु है। अगर इस तरह करोगे तो मौत के समय यमदूत तुम्हारा कुछ ना बिगाड़ सकेंगे। अब सदगुरु की महिमा गाते हैं। सतगुर पुरख दाता वड दाना, जिस अंतर साच सो शब्द समाना। यानी जिस मनुष्य के अंदर हमेशा रहने वाला शब्द प्रकट हो गया हो, जिस मनुष्य को ऐसा सदगुरु मिल गया हो, तो उसका यम का डर जो बहुत भारी है छूट जाता है। शब्द की तरफ ध्यान देने से ही खुदा मिलता है, मगर इसकी सफलता के लिए तुम्हारा जीवन कैसा होना चाहिए? सत संतोख रहो जन पाई, खिमा गहो सतगुर शरणाई। इस शब्द के बाद स्वामी जी की वाणी में से गुरु मेरे जान पिरान, शब्द का दीना दाना, शब्द मेरा आधार, शब्द का मरम पिछाना लिया गया। बाद में सत्संग समाप्त हुआ। सेवा में बैठे और लोगों को समय दिया गया। सत्संग मैनेजर पंडित साधुराम ने अस्सी नब्बे व्यक्तियों के नाम पेश किए, मगर चूंकि गर्मी का जोर होने के कारण उनको ठहराने के लिए किसी जगह का बंदोबस्त नहीं हो सकता था, इसलिए मासिक सत्संग पर उन्हें डेरा आने के लिए कहा गया। हम सब लोग कर्नल साहिब की कोठी पर खाना खाकर आराम करके डेरा चल दिए। रास्ते में सब इंस्पेक्टर सरदार हरनाम सिंह के मकान पर खलचियां में गए। वहां बड़ी सख्त धूप और गर्मी थी। गांव के बहुत से स्त्री और पुरुष जमा हो गए। उनको महाराज जी ने नाम जपने का हुक्म दिया। यही मनुष्य जन्म का उद्देश्य है। फिर हम डेरा आ गए। जालंधर में सत्संग 17 जून 1951।
इतवार के दिन यहाँ से पौने आठ बजे सुबह जालंधर शहर सत्संग करने गए। वहाँ पौने नौ बजे के करीब पहुँचे। नौ बजे सत्संग शुरू हो गया। मौसम ठंडा था, बादल छा रहे थे और सत्संग के बीच में बूंदाबांदी हो रही थी। संगत की भीड़ काफ़ी थी। सत्संग के बाद ऐसा लग रहा था कि लोग सारे मैदान में छाए हुए हैं। उस भीड़ में से बाहर जाना मुश्किल था। पहले तो सरदार बहादुर साहिब ने संत महात्माओं, वली, पैगंबरों और ऋषि मुनियों द्वारा की गई मालिक की खोज की व्याख्या की और फिर बताया कि उनकी खोज का क्या नतीजा है। पहली बात तो यह है कि खुदा या कर्ता पुरुष है, वह केवल मनुष्य को मिलता है और मनुष्य को भी अपने अंदर ही खोज करने पर मिलता है, न कि बाहर मंदिर मूर्तियों में। अपने शरीर के अंदर भी आँखों के ऊपर मन और रूह को इकट्ठा करके अंदर ले जाने से और अंदर ले जाकर मालिक की चैतन्य धार यानी शब्द, हुक्म या अकथ कथा से जोड़ने से मिलता है। इसके बाद श्री गुरु नानक साहिब का शब्द मारू राग में से लिया गया। साचै मेले शब्द मिलाए, जां तिस पाना सहज समाए। त्रिभुवन जोत धरी परमेसर, अवर न दूजा भाई है। यानी जिनको वह साचा अपने साथ मिलाना चाहता है, उनको शब्द से जोड़ता है। अगर उसकी मौज हो तो ऐसे जीव शब्द से मिलकर मन और माया से परे की हालत यानी सहज अवस्था में चले जाते हैं। जिसके चाकर तिसकी सेवा, शब्द पतीजय अलख अपेवा। भगतां का गुणकारी करता, बख्श लए वडियाई है। मनुष्य का जहां जहां प्रेम होता है, वहाँ उसका चाकर होकर सेवा करता है। स्त्री, लड़के, लड़कियाँ, धन दौलत, हाट हवेली के लिए मारा मारा फिरता है, मगर वह परमात्मा केवल शब्द से ही खुश होता है और अपने भक्तों को फ़ायदा पहुंचाता है और दया करके अपने साथ मिलाने की इज़्ज़त बख्शता है। देंदे तोट न आवै साचे, लै लै मुकर पौंदे काचे। उस मालिक को देते देते कमी नहीं आती। जो जो हम इच्छा करते हैं, उसे वह पूरी करता जाता है। बहुत से लोग कहते हैं कि खुदा ने हमारी इच्छा पूरी नहीं की। श्री गुरु नानक साहिब ने कैसे कह दिया कि उस मालिक को देते देते कमी नहीं आती। दुनिया में कोई भी ऐसा नहीं जो कह सके कि मेरी सब इच्छाएँ उस मालिक ने पूरी कर दी।
मगर श्री गुरु नानक साहिब का कथन ठीक है, जो इच्छाएँ हमारी इस जन्म में पूरी नहीं हुई वे अगले जन्म में जरूर पूरी होंगी और उन इच्छाओं को पूरा करने के लिए हमको जरूरी नहीं कि मनुष्य का शरीर मिले। इसलिए संत फरमाते हैं कि इच्छा की जड़ काटनी चाहिए। मालिक से केवल मालिक के सिवाय और कुछ ना मांगो, क्योंकि कुछ और मांगोगे तो मालिक जरूर देगा, मगर यह जरूरी नहीं कि इस जन्म में दे। और जो लोग कच्चे हैं वे मालिक की दात तो लेते हैं मगर उसकी हस्ती को नहीं मानते। सिर्फ मुंह से कहना कि खुदा है कुछ मायने नहीं रखता। उन लोगों के कामकाज से साबित हो जाता है कि वे खुदा को नहीं मानते। इस शब्द में गुरु साहिब ने नाम के बारे में कहा है, नाम बिना किछ साध न लागै, हर बिसरिए दुख पाई है। यानी बिना शब्द के सब रस नीरस हैं और हरि को भूलकर लोग दुख भोग रहे हैं। जो नाम को भूल गए, नावों पुल्ली चोटा खाए, बहुत सियाणप परम न जाए। चाहे वे कितनी चतुराई करें, उनके संदेह दूर नहीं होते। और पच पच मुए अचेत न चेते, अजगर पार लदाई है। वे इस दुनिया के धंधों में फंसकर अज्ञानता में मर जाते हैं और सिर के ऊपर पापों का भारी बोझ लाद कर ले जाते हैं। दुनिया में कौन ऐसा है जो अपनी अक्ल को सबसे बढ़कर नहीं समझता, इसलिए वाद विवाद में समय खराब करता है। एक हट कर मरे न कीमत पाए, गत अवगत की सार न जाने, बूझे शब्द कमाई है। कुछ लोग जिद या गुस्से में आकर आत्महत्या करते हैं। उनको अच्छे और बुरे कर्म की समझ नहीं है। बिना शब्द की कमाई के ऐसी समझ नहीं आती है। कोई तीर्थ करता है, कोई व्रत रखता है, कोई तप करता है, मगर श्री गुरु नानक साहिब फरमाते हैं कि सिवाय शब्द यानी उस नाम के जो राम यानी रमा हुआ है, मुक्ति ना होगी और वह नाम गुरु से मिलता है। जो गुरु की मत को नहीं लेते वे सच्चे रास्ते से भटकते फिरते हैं। इसके बाद सार बचन radhasoami छंद बंद में से गुरु ने मोहे दीना नाम सही, तृष्णा सकल दही लिया गया। बाद में कबीर साहिब का शब्द लिया गया और इस सृष्टि का भेद बताया गया कि यह त्रिलोकी निरंजन यानी काल भगवान की बनाई हुई है और वह ब्रह्मा, विष्णु, शिव तीन शक्तियों के द्वारा इस त्रिलोकी का प्रबंध करा रहा है कि इन जीवों को देह में डालते जाओ और डालने के बाद इनको पालते जाओ, फिर उस देह को नष्ट करके दूसरी देह में डालते चलो। इन तीनों का यही कार्य है और खुद निरंजन इनसे अलग है। उसने इन तीनों शक्तियों को भी, जिनको हम बड़े-बड़े देवता समझकर पूजते हैं, अपना भेद नहीं दिया।
जैसे कि श्री गुरु नानक साहिब ने जपजी में फरमाया है, एका माई जुगत व्याई, तिन चेले परवाण, एक संसारी, एक पंडारी, एक लाए दी बाण। ओ वेखै ओना नदर न आवै, बहुता एह विडाण। यानी निरंजन तो इन तीनों को देख रहा है, मगर ये तीनों अपने कर्ता निरंजन को नहीं देख सकते। यह हैरानी की बात है और फिर इन तीनों को रचकर लोगों को धोखा देने के लिए जगह जगह तीर्थ बना दिए कि लोग सच्चे खुदा को भूलकर इन तीर्थों को मुक्ति का साधन समझें और यही नहीं, बल्कि माया मोह जीवों के साथ लगा दिए और अपने आप को कर्ता यानी दुनिया का रचने वाला बताकर अपनी पूजा करवाई। यह अजीब बात है कि जो काल जीवों को खाता है, उसको खुदा समझकर पूजते हैं। इसका भेद वेद, कुरान, बाइबल में नहीं, बल्कि वे तो निरंजन को ही खुदा बताकर लोगों को उसकी पूजा में लगाते हैं। बल्कि उसका भेद तो केवल संतों ने ही खोला है कि गुरु से शब्द लेकर अंदर चलो तो सच्चा मालिक सतपुरुष तुमको सतलोक में मिलेगा, जिसके अधीन करोड़ों काल यानी भ्रम है। श्री गुरु ग्रंथ साहिब में आया है, कोट ब्रह्मांड को ठाकुर स्वामी। हर एक ब्रह्मांड का अलग अलग निरंजन यानी काल है। फिर काल निरंजन ने मनुष्य और रचना को बनाकर हर एक के साथ अपना एजेंट मन लगा दिया और उसको कह दिया कि इसको सब चीज देना, मगर शब्द की तरफ़ ना जाने देना और ना ही शब्द का पता लगने देना। यह निरंजन जीव को मौत आने पर जलाकर कोयला या दबाकर मिट्टी कर देता है और मौत के बाद बार बार जन्म देता है। सतलोक या अमरलोक, अविनाशी लोक, जहाँ कुल मालिक का ठिकाना है, उसका रास्ता बंद किया हुआ है। निरंजन भी कुल मालिक ने पैदा किया है। हे लोगों, अगर इस ज़बरदस्त काल भगवान से बचना चाहते हो तो शब्द को पकड़ो। कबीर साहिब फरमाते हैं, अवधु निरंजन जाल पसारा, यानी जो लोग आवागमन को नहीं मानते और दुनिया के दुख और बदलाव को परमात्मा का अन्याय बताते हैं या इस दुनिया का भेद जिनकी समझ में नहीं आया, उनको एक सत्संगिन का अंग्रेज़ी में लिखा पत्र सुनना चाहिए, जो उसने दो जून को ससेक्स, इंग्लैंड से हुजूर महाराज सरदार बहादुर साहिब को डेरा भेजा था। यह स्त्री सत्संगिन है जिसने सख्त मुसीबत में सारी उम्र बिताई, जीवन से ऊब गई थी। हुजूर सतगुरु दीन दयाल ने रात को सपने में उसका पिछला जीवन दिखा दिया तो उसको परमात्मा का न्यायकारी होना समझ में आ गया। उसके पत्र की नकल इस तरह है।
प्यारे सदगुरु जी, आपके पावन चरणों में वंदना। मेरा मन पश्चाताप से भरा हुआ है और मैं आपसे क्षमा चाहती हूँ। मेरी आत्मा इस भयानक अनुभव के बाद बहुत दुखी हो गई है। मुझे अपने पिछले जन्म का एक दृश्य दिखाया गया और उस भयानक दुर्घटना का कारण मैं थी। वे इस जन्म के हाल से अच्छी तरह मेल खाते हैं। जो बातें पहले मेरी समझ में नहीं आती थी, वे अब मेरे लिए पहेली नहीं रही। इस सदमे से मुझे बहुत परेशानी हुई। मुझे पता चला कि इस संसार में जीवन कितना मुश्किल हो सकता है। मैंने तो जन्म लेने से पहले ही इस जीवन में खुश रहने का अधिकार खो दिया था। संसार में कर्म और उसके फल पाने का कानून बहुत कठोर और न्यायपूर्ण है। मैंने अपने परमपिता से सच्चे दिल से विनती की है कि वे मेरी आत्मा पर दया करके मेरे अपराधों को क्षमा करें। प्यारे सदगुरु जी, आपने जो कुछ मेरे लिए किया और कर रहे हैं, उसके लिए आपकी आभारी हूँ। मैं पूरी कोशिश करूँगी कि आपके प्रेम और मार्गदर्शन के योग्य बन सकूँ। मैं आपका धन्यवाद करती हूँ कि मिस पेन को आपने मुझे दिलासा देने के लिए भेजा। मैं खूब रोती हूँ और एक रात सिसली सिसली कहकर चिल्लाती रही। दूसरे दिन प्रातः वह मेरे दरवाजे पर गुलदस्ता लिए खड़ी मिली और उसने बड़ी सादगी और आँखों में चमक के साथ कहा कि मुझे सदगुरु ने भेजा है। मैं नहीं कह सकती कि जो मैंने देखा वह सपना था या कुछ और, परंतु मुझे तो वह सत्य ही प्रतीत होता था और इससे पता लगता है कि क्यों मैं पिछले सैंतीस वर्षों से अपने पुत्र का कर्ज चुका रही हूँ। इससे यह भी पता लगता है कि क्यों मुझे इतना अधिक दुख सहना पड़ा और ताकत से अधिक कार्य करना पड़ा, क्यों मेरे साथ दुर्घटना हुई और मेरी सेहत खराब रही। परमात्मा न्याय करने वाला और दयालु है। radhasoami. पश्चाताप से भरी हुई आपकी विनम्र पुत्री। 23 जून 1951। सुबह के 9 बजे सत्संग शुरू हुआ। यह मासिक सत्संग से पहला शनिवार था, मगर संगत ज्यादा ना थी। पहले तो श्री गुरु ग्रंथ साहिब महला चार का शब्द लिया गया। उसके बाद स्वामी जी की वाणी में से शब्द लिया गया। सुरत मेरी हुई शब्द रस माती, गुरु महिमा अब छिन छिन गाती। और फिर निरत सखी को अगुआ करके पल पल शब्द समाती।
अर्थात जब तक निरत अंदर ना जाए, रूह अंदर नहीं जाती। रूह की दो ताकतें हैं, सुरत यानी सुनने वाली ताकत और निरत यानी देखने वाली। अभ्यासी लोग गलती करते हैं कि शब्द को सुनने में लग जाते हैं, मगर निरत को अंदर आँखों में नहीं जमाते। जब तक निरत ना जमे, मन खड़ा नहीं होता, न रस आता है। शब्द फोड़ सुन शब्द को जाती, माया ममता कूटत छाती। रू निरत द्वारा शब्द में से बारीक शब्द को छांटकर ऊपर के मकाम के शब्द को पकड़ती है तो दसवें द्वार का शब्द आता है, जहाँ पहुंचकर रूह माया और काल के जाल से पार चली जाती है। कालूदी बड़ का दौरा और डेरा में निवास। तेरह जुलाई उन्नीस सौ इक्यावन। कल कालूदी बड़ को रवानगी है। चौदह जुलाई उन्नीस सौ इक्यावन। डेरा से अपनी ब्यूक कार में सुबह दस बजे चल पड़े। रास्ते में देखा कि फौज वालों के खेमे और ट्रक दाएँ बाएँ खड़े हैं और रेलवे स्टेशन ब्यास तक सब जगह ट्रक और फौज छाई हुई है। रास्ते में फौज के बहुत से ट्रक आते जाते मिले। जालंधर में पहले तो जेल के पास संगत के दर्शन करने गए। वहाँ से सरदार गुरदयाल सिंह की कोठी पर कुछ मिनट ठहर कर उस गाड़ी को तो जालंधर में छोड़ा और किराए की स्टेशन वैगन जो धर्मानी साहिब ने तैयार रखी थी, उसमें सामान रखकर होशियारपुर की तरफ़ रवाना हुए। रास्ते में छावनी और माणकों के पास संगत के दर्शन करके नसराले का चो यानी नाला जो खुश्क पड़ा था, पार करके होशियारपुर के बाज़ार में पहुँचे, जहाँ लोगों ने हुजूर की आज्ञा के बगैर सत्संग का बंदोबस्त कर रखा था। बेशुमार स्त्री पुरुष वहाँ जमा थे। हुजूर की तबीयत एक दिन पहले से खराब थी, इसलिए वे लेटे हुए वैगन में आ रहे थे। सत्संग करने की ताकत ना थी, फिर भी बहुत सख्त गर्मी में संगत की जिद पर कार से उतरकर सत्संग करने गए और खूब सत्संग किया। हम कार में बैठे रहे, मगर गर्मी से व्याकुल हो रहे थे। तेज धूप थी, जब सत्संग समाप्त हुआ तो शुक्र किया। उसके बाद हम सीधे गगरेट पहुँचे। रास्ते में पहाड़ी पर एक जगह संगत के दर्शन करने के लिए ठहरे। गगरेट में जो आबादी से उत्तर की ओर आमों के झुंड के तले बड़ा मैदान है, वहाँ खूब ठंडक थी। सत्संग का सामान मौजूद था और लोग जमा थे। हुजूर सत्संग करने लगे। हम गर्मी से झुलसे हुए थे। इस मैदान की ठंडी हवा से हमारी जान में जान आई। प्यास लग रही थी। खूब लेमनेड पिया और सत्संग भी छाया में ठंडी हवा में बैठकर सुना। खूब आनंद आया। शब्द था, आज सखी काज करो कुछ अपना, गुरु दर्श तको छोड़ो जग सुपना।
हुजूर ने खूब खोलकर सत्संग किया। आज से मतलब है कि इस मनुष्य जन्म में अपना काम करो। वह काम क्या है? गुरु से युक्ति लेकर सुरत को शब्द से मिला देना। बाकी सब काम पराए हैं, क्योंकि शरीर छूटने के बाद सब नाते और संबंध टूट जाएँगे, केवल शब्द की कमाई साथ जाएगी। जबानी जाप काम ना आएगा, क्योंकि जबान मरने से पहले ही बंद हो जाती है। अगर यह नहीं करोगे तो नहीं पछतइयो, सिर धुन रोहियो, जम की नगरिया अनेक दुख सहियो। सत्संग की समाप्ति पर सवा से पार जाकर खाना खाया। दो बज चुके थे। सबको खूब भूख लगी हुई थी। उड़द की दाल के साथ गलगल, यानी एक प्रकार का बड़ा सा नींबू, के अचार ने खूब मजा दिया। खाना खाकर आगे चल पड़े। तेज धूप निकल आई। भरवाई से दो मील इस तरफ जहाँ खड़ी चढ़ाई है, हमारी कार का गियर टूट गया। वहाँ उसको ठीक करने के लिए एक घंटा धूप में खड़ा रहना पड़ा। आखिर में उस कार को वहीं छोड़ना पड़ा। वहाँ से एक ट्रक ऊपर को जा रहा था। उसके ड्राइवर ने हमें ले जाकर भरवाई छोड़ दिया। फिर उसकी मिन्नत करके उसको कालूदी बढ़ ले आए, जिसका काफी किराया देना पड़ा। शाम छह सात बजे का वक्त था, मगर यहाँ आकर तबीयत खुश हो गई, क्योंकि यहाँ एक दिन पहले बारिश हो चुकी थी और हवा में गर्मी ना थी। अभी संगत बहुत थोड़ी आई है। यह जगह खूब एकांत और शांतिमय मालूम होती है। ज्यों-ज्यों लोग आते जाएँगे, रौनक बढ़ती जाएगी। 20 से 22 जुलाई 1951। परसों शाम को सत्संग में सोता मन कस जागे भाई, सो उपाव मैं करूँ बखान लिया गया कि सिवाय सुरत शब्द के किसी तरह भी जीव का कल्याण नहीं हो सकता। उसके साथ ही सरदार राम सिंह चलेट वाले ने तुलसीकृत रामचरित मानस में से आरंभ का वह भाग लिया जहाँ तुलसीदास जी ने गुरु की स्तुति की है। तुलसीदास जी बड़े विद्वान और अभ्यासी हुए हैं। कल शाम को संगत बड़े जोर शोर से जमा हो गई। शाम के सत्संग में जग में घोर अंधेरा भारी शब्द लिया गया और तुलसीकृत रामचरित मानस की भूमिका में से वह शब्द लिया गया जहाँ नाम को ब्रह्म और राम से बड़ा बताया गया है। सरदार राम सिंह ने इसकी खूब व्याख्या की। अब के यहाँ बारिश ना होने के कारण एक तो गर्मी ज्यादा रही, दूसरे पानी की कमी, क्योंकि यहाँ कुएँ दूर हैं। बारिश का पानी हौजों में जमा करके साल भर पीते रहते हैं। कल रात लंगर के हौज का पानी खत्म हो गया तो सेवादार बिल्हाराम रात को चंबी से घड़ों में पानी भरकर लाया।
दोनों हौजों में से केवल एक हौज में चार फुट पानी रह गया। इसलिए रात के दो बजे एक ट्रक भेजा गया कि पानी के घड़े और पीपे भरकर यहाँ लाए जाएँ। फिर भी बीबी धर्मदेवी ने लोगों को पानी की तकलीफ नहीं होने दी। सेवादार रात भर पानी पिलाते रहे, क्योंकि बहुत सी स्त्रियाँ छोटे छोटे बच्चे लेकर आई थी। खाना भी रात को लोगों को आवाजें दे देकर खिलाते रहे। लोगों के प्रेम का यह हाल है कि ज्वालामुखी और मंडी सुकेत और नहरिया से लोग आटा, दाल, बिस्तरे सेवा में देने के लिए खुद सिर पर रखकर लाए हैं। आटे दाल की कोई कमी नहीं रही। भक्त सोमाराम जी, बसी गुलाम हुसैन वाले एक ट्रक में कद्दू और दूसरा सामान लाद कर लाए हैं। लोग बहुत खाने पीने का सामान ला रहे हैं। कल बाजे वाले भी सारा दिन बाजा बजाते रहे। आज भी सुबह से जन्मदिन की खुशी में बाजा बज रहा है। सत्संग शाम के पाँच बजे शुरू हुआ। हुजूर के चबूतरे को छोड़कर बाकी सब जगह धूप थी। सब लोग धूप में बैठे थे। कभी बादल आ जाता तो जरा सी देर के लिए छांव हो जाती थी। संगत दूर तक फैली हुई थी, मगर शोर बिल्कुल ना था। पहले तो नाम निर्णय लिया गया, फिर तुलसीकृत रामचरितमानस की भूमिका में से शब्द लिया, जिसमें नाम को ब्रह्म और राम से बड़ा कहा गया है। ब्रह्म राम ते नाम बड़, बरदायक बरदान। नाम वर देने वालों को भी वर देने वाला है, यानी सब शक्तियों का आरंभ उससे है। अंत में तुलसीदास जी ने कहा है, कहो कहाँ लग नाम बढ़ाई, राम न सकें नाम गुण गाई। यह नाम राम राम, वाहे गुरु या radhasoami नहीं है, ये सब तो अक्षर हैं, जबकि वह नाम धुनात्मक है, जिसकी गूंज माथे में हर समय हो रही है। सत्संग की समाप्ति हो गई तो बहुत से लोग अपने अपने घर चले गए, मगर संगत बहुत अधिक थी। बहुत से लोग अपने रिश्तेदारों को नाम दिलाने के लिए ठहर गए। 21 जुलाई को एक हज़ार स्त्री पुरुष नामदान के लिए पेश हुए, जिसमें से केवल 575 को नाम दिया गया। 22 जुलाई को हुजूर ने आराम किया। केवल सनातन धर्म हाई स्कूल के मास्टर मिलने के लिए आए। उनको वक्त दिया गया। उनको स्कूल के लिए 25 रुपए दान दिया गया। 23 जुलाई उन्नीस सौ इक्यावन।
सुबह आठ बजे के बाद चलकर गगरेट पहुँचे। वहाँ सत्संग हुआ। वहाँ से चले तो रास्ते में बारिश और आंधी का जोर था, जो जालंधर शहर तक रहा। जालंधर में आकर खाना खाया। होशियारपुर में बारिश और आंधी की वजह से किसी को वक्त ना दे सके। हाँ, होशियारपुर से इधर चो यानी नाला से पार सोमाराम भक्त बसी गुलाम हुसैन वाले बहुत से लोगों के साथ मौजूद थे। वहाँ उनको दर्शन देने के लिए थोड़ी देर रुके थे। जालंधर से चार बजे के करीब चलकर ब्यास स्टेशन के फाटक पर आए। डेरा में निवास 27 जुलाई उन्नीस सौ इक्यावन। कल हुजूर बाबा सावन सिंह जी महाराज का जन्मदिन मनाया जाएगा। आज लगभग चार हजार लोग सत्संग में थे। सत्संग केवल एक बार शाम को साढ़े पाँच बजे हुआ। कई फौजी लोग भी सत्संग में आ जाते हैं, क्योंकि लामबंदी के कारण ब्यास के आसपास फौज सड़कें बना रही है और ट्रक वाले भी फौजी हैं। लामबंदी यानी सेना को युद्ध में जाने के लिए तैयार रखना, यानी मोबिलाइजेशन। सत्संग में गुरु अमरदास जी का शब्द किस हों सेवी क्या जप करी सतगुर पूछो जाए लिया गया कि जिज्ञासु को चाहिए कि पूरे गुरु के पास जाए, वे जो युक्ति बताएँ उसमें अपनी बुद्धि से परख ना करे, बल्कि बिना झिझक कमाई करे। उनकी मौज है कि वे अपनी बाहरी सेवा में लगाएँ या साथ संगत की सेवा में लगाएँ। पूरे गुरु को हर एक जिज्ञासु की योग्यता का पता होता है। उसी के अनुसार जिस तरह जिज्ञासु का लाभ हो, गुरु उसे वैसी ही सेवा में लगा देता है। जिस तरह गुरु गोबिंद सिंह जी ने भाई बेला को पहले केवल घोड़ों के अस्तबल की सेवा में लगाया, उसके बाद उसको एक दो कड़ियाँ किसी शब्द की सिमरन पकाने के लिए दी, जिससे उसको सिमरन का पूरा पूरा फायदा हुआ। इसलिए जिज्ञासु को चाहिए कि पूरा सदगुरु जिस रास्ते पर चलाए, बिना बुद्धि की परख किए उस मार्ग को अपना ले, मगर सदगुरु पूरा हो। यह हर एक के अपने भाग्य पर निर्भर करता है। फिर भी अपनी ओर से तसल्ली कर लेनी चाहिए कि यह दुकान ठीक सौदे की है। 28 जुलाई उन्नीस सौ इक्यावन। कल सुबह सवेरे ही बारिश शुरू हो गई थी, जो आज भी सारा दिन जारी रही। इसलिए ना तो सुबह का सत्संग हो सका, न दोपहर की सेवा हो सकी। केवल शाम को पाँच बजे सत्संग हॉल में एक शब्द का सत्संग हुआ। पूरा हॉल स्त्रियों और पुरुषों से खचाखच भरा था और बाहर बारिश हो रही थी। गुरु नानक साहिब का शब्द राम नाम मन बेदया अवर की करी विचार लिया गया। उससे पहले संतमत की खोज करने पर उसके नतीजों के बारे में खोलकर समझाया गया।
अभी तक रात के समय बारिश पहले की तरह जारी है। 16 अगस्त 1951। श्री हुजूर सरदार बहादुर साहिब को अब खांसी से काफ़ी आराम है, मगर कभी-कभी शिकायत हो जाती है। एक सत्संगी ने यूपी से पत्र में लिखा था कि मुझे नाम लिए 35 साल हो गए हैं और मैं प्रतिदिन बिना नागा दो घंटे सिमरन और ध्यान करता हूँ। एक घंटे से कम तो किसी दिन भी नहीं करता, मगर कोई तरक्की नहीं, न मन ठहरा। बताइए क्या करूँ? उसे यह जवाब दिया गया, जब तुम सिमरन पर बैठते हो तो हिलते डुलते रहते हो। दो घंटे एक आसन पर बैठकर पांच नाम का सिमरन आंखों के केंद्र पर ध्यान रखकर करो और उस समय मन को और कुछ ना करने दो, तो धीरे धीरे मन और रूह की चेतन धाराएं शरीर के निचले हिस्से से सरक कर आंखों के केंद्र में इकट्ठी होनी शुरू हो जाएंगी और टांगें सुन हो जाएंगी। अगर यह हो तो जान लो कि सिमरन ठीक हो रहा है। जितना समय भी बैठना हो एक आसन पर बैठे रहो। आसन को बार बार ना बदलो और मन की चौकीदारी करो कि अन्य विचार ना उठाए, केवल सिमरन करे। इसी तरह जब ध्यान धीरे धीरे पीछे हटेगा तो शरीर की तरफ से बेहोशी होगी, मगर अंदर से होश होगा और मन पांच नाम का सिमरन करता रहेगा। अगर बिना सिमरन के भी कोई दो घंटे एक आसन पर चौकड़ी मारकर बैठा रहे तो भी उसकी टांगें सो जाती हैं। सिमरन को समय देने के बाद पांव पर बैठकर आधा घंटा शब्द सुनो, जो भी आवाज आती है उसी को सुनो। 22 अगस्त 1951। एक सत्संगी ने लिखा है कि धीरे धीरे अभ्यास में तरक्की हो रही है, कोई रुकावट नहीं आती। भजन सिमरन का समय भी बढ़ रहा है। मुझे अनुभव होता है कि मैंने शरीर को छोड़ दिया है। एक दिन मैंने गुरु नानक साहिब को देखा कि वे मेरी तरफ देख रहे हैं। उत्तर, जब अंदर का दरवाजा खुलने लगे तो कई प्रकार के नज़ारे सामने आते हैं। अभ्यासी सिमरन छोड़ देता है और नज़ारे देखने लग जाता है। उसे चाहिए कि सिमरन जारी रखे और आंखों का केंद्र ना छोड़े। जब सिमटाव पूरा हो जाएगा तब अंदर बैठने के योग्य हो जाएगा, फिर शब्द को भी पकड़ेगा। श्री हुजूर महाराज सरदार बहादुर जगत सिंह जी की बीमारी और ज्योति जोत समाने का हाल।
30 अगस्त उन्नीस सौ इक्यावन। हुजूर सरदार बहादुर साहिब को कई दिन से बलगम का जोर है। गला बैठा हुआ है और खांसी आती रहती है। जोर से बोल नहीं सकते। फिर भी पिछले इतवार 26 अगस्त की सुबह के 10 बजे यहाँ के आसपास के कैंपों से आए फौजियों के साथ 12 बजे के बाद तक रूहानियत पर चर्चा करते रहे। फिर कुछ को नाम दिया। तीन बजे फारिग हुए। शाम के साढ़े पाँच बजे फिर फौजी आ गए और सरदार बहादुर जी एक घंटे तक सत्संग करते रहे। 10 से 24 सितंबर उन्नीस सौ इक्यावन। सरदार बहादुर साहिब की हालत पहले जैसी है। गला बैठा हुआ है, खांसी और बलगम है, क्योंकि लोग उनको आराम नहीं करने देते। वे अपनी तकलीफ की परवाह ना करते हुए किसी को यह नहीं कहते कि बाद में आना, और घंटों उनके साथ परमार्थी बातचीत करते रहते हैं। कल शाम को पहले फौज के ग्रंथी साहिब तशरीफ लाए और सरदार बहादुर जी को गला बंद होने के बावजूद भी काफी बोलना पड़ा। यद्यपि कल शाम को सत्संग बंद था। उसके बाद मुरब्बा बंदी के तहसीलदार साहिबान भी मिले। वे उनकी तकलीफ को देखकर जल्दी वापस जाना चाहते थे, मगर सरदार बहादुर साहिब ने उनको जाने ना दिया और उनके साथ परमार्थ की बातें होती रहीं। दोनों तहसीलदार खोजी हैं और परमार्थ के शौकीन हैं। तहसीलदार साहिब ने कहा कि हम सैयदपुर गए, वहां मुरब्बा बंदी हो रही है। वहां दो व्यक्ति ऐसे मिले जो लोगों को नाम दे रहे हैं, मगर मुझे उनके सत्संग में वह आनंद ना आया जो सरदार बहादुर साहिब की व्याख्या में आता है। वे भी यह दावा करते हैं कि उनको श्री हुजूर बाबा सावन सिंह जी महाराज नाम देने के लिए कह गए हैं। मैंने कहा, अगर बाबा साहिब को ऐसा कहना होता तो यह बात चुपके से उनके कानों में कहने की ना थी, बल्कि संगत के फायदे के लिए खुले तौर पर कहना जरूरी था। सरदार बहादुर साहिब ने फरमाया कि पिछले दस गुरुओं के इतिहास पढ़कर देख लो, हर समय कोई ना कोई दावेदार पैदा होता रहा है। ऐसा ही हाल अब भी है। नाम देना केवल यही नहीं है कि कान में दो शब्द बता दिए और अलग हो गए। संत मत में नाम देने वाले की बड़ी जिम्मेदारी होती है। जिसको नाम देंगे उसको देर सबेर सचखंड पहुंचाएंगे। मैंने भी प्रार्थना की कि बड़े हुजूर महाराज जी फरमाया करते थे कि नाम तो सचखंड पहुंचकर भी ना दें, जब तक कि कोई ताकत मजबूर न करे।
आज दोपहर को दो बजे के करीब एक बड़े ट्रक की आवाज आई। मालूम हुआ कि कई फौजी दर्शन के लिए आए हैं। उन्हें हुजूर के सामने ले जाया गया। ऐसे हालात में आराम कैसे हो सकता है? डेरा के अंदर हुजूरी निवास के दरवाजे से लेकर डेरा के दरवाजे तक और डेरा के दरवाजे से लेकर सीधे कच्चे क्वार्टरों तक और क्वार्टरों के दाएं बाएं सड़क बन रही है। माणकों से संगत ने आकर और डेरा की संगत ने सेवा करके सड़क बनाने का जो सामान पड़ा था उसको बिछा दिया है। फौज के इंजीनियरों ने कृपा करके अपने दो रोड रोलर भेज दिए हैं जो सड़क बना रहे हैं और सेवादार सड़क पर पानी डाल रहे हैं। रोड रोलर खराब हो गए, फिर दोबारा 23 सितंबर को दूसरा रोड रोलर आया। सड़क रात तक पूरी हो गई। 26 सितंबर 1951। श्री हुजूर सरदार बहादुर साहिब को बहुत कमजोरी हो गई है, गला भी बंद है और बलगम का जोर है। उनके साहिबजादे ने टेलीफोन करके कश्मीर से डॉक्टर बलवंत सिंह साहिब को बुलवाया है। वह पहले से ही उनके डॉक्टर रहे हैं और उन्होंने शनिवार 22 सितंबर से इलाज शुरू कर दिया है। हुजूर सारा दिन लेटे रहते हैं। बाबा रामेश्वर सिंह जी शाम को सत्संग करते हैं। डाक लिखनी भी बंद है। 1 अक्टूबर 1951। कल दोपहर को और परसों शाम को हुजूर सत्संग में स्वयं कार में तशरीफ ले गए। परसों शाम को तो केवल पांच मिनट सत्संग की समाप्ति पर बैठे। उस समय सरदार चन्नन सिंह क्वेटा वाले सत्संग कर रहे थे और अच्छा सत्संग किया। श्री गुरु ग्रंथ साहिब में से यह शब्द लिया, सूरत देख ना भूल गवारा। कल दोपहर को हुजूर ने खुद स्वामी जी की सार बचन radhasoami छंद बंद में से सतगुर सरन गहो मेरे प्यारे करम जगात चुकाए पढ़वाकर थोड़े से शब्दों में व्याख्या की, मगर खांसी और कमजोरी के कारण पीछे बैठे हुए लोगों को सुनाई नहीं दिया, हालांकि लाउडस्पीकर लगा हुआ था। उसके बाद सरदार चन्नन सिंह ने दर्शन पेटत पाप सब नासें हर स्यों दे मिलाई का अर्थ किया। आज सोमवार को हुजूर का इरादा था कि जो लोग दिल्ली के आसपास से आए हैं उनको नाम दिया जाए, मगर नहीं दे सके, जबकि डाक उन्होंने खुद सुनकर लिखवाई।
उत्तर प्रदेश से एक सत्संगी ने पत्र लिखा है कि उसकी बूढ़ी माता फरवरी से बीमार है। पहले तो स्वयं ही एक दो घंटे ऐसी वैसी बातें बोलती रहती है, चाहे सामने कोई हो या ना हो, जवाब दे या ना दे। कई बार बात बिल्कुल समझ में नहीं आती थी कि क्या कहा। अब करीब दो मास से कहती है कि खासकर रात को चार आदमी नजर आते हैं, लेकिन पहचान में नहीं आते। वे उसे कमर और उससे नीचे लकड़ी से मारते हैं, जिससे दोनों जगह दर्द होता है। कभी पूछते हैं कि कब चलोगी, कभी चलने के लिए धमकाते हैं। सबकी एक ही आवाज होती है कि मारो मारो, और मारते भी हैं। इसीलिए रात को यह देखकर और दिन में यह सब याद करके वह रोती रहती है। जवाब दिया गया कि अपने कर्म भुगत रही है, फिक्र ना करो, सिमरन जारी रखे, जो मारपीट करते हैं वे सब दूर हो जाएंगे। 6 अक्टूबर 1951। आज एक उर्दू अखबार में पढ़ा कि एक महाजन हैजे से बीमार होकर मरने लगा तो अचानक दो सांप उसके शरीर पर लौटने लगे। जब लोगों ने उन्हें मारना चाहा तो वे पास के बर्तन में घुस गए और जब बर्तन देखा तो उसमें कुछ ना था। शहर में यह बात चर्चा का विषय बनी हुई है। हुजूर महाराज जी फरमाया करते थे कि यमदूतों को अधिकार होता है कि जो रूप चाहें धारण कर लें। वे मरने वाले के कर्मों के अनुसार मौत के समय कोई भी रूप धारण करके उसको डराते हैं। कभी सांप बनकर शरीर पर लौटते हैं, कभी मुदगर और तलवार लेकर सिर पर खड़े दिखाई देते हैं। मुदगर यानी वह भारी मुंगरी यानी काठ का बड़ा हथौड़ा जिसका उपयोग व्यायाम के लिए होता है। मौलाना रूम, गुरु नानक और पुराणों के महात्मा सबने इसका जिक्र किया है। फिर भी अगर दुनिया ना माने तो और बात है। मौलाना रूम ने कहा है, गुर्ज हा ओ तेग हा महसूस शुद्ध, पेशे बीमारो सरश मनकूस शुद्ध, गोयद आ रंजूर क ए यारे हरम, चीस्त ई शमशीरे बर पर के सरम। यानी मरने वाले के सिर पर मुदगरों और तलवारों से वार करते हैं और वह बेचारा घबराकर पूछता है कि मेरे सिर पर ये तलवारें क्यों लटक रही हैं।
इसी तरह कई साल हुए जब एक व्यक्ति अपने चौबारे में मरने लगा तो बोला, ओहो, कितना मोटा सांप सीढ़ी पर से चढ़ा आ रहा है, और कुछ मिनट में मर गया। ये शक्लें उन तकलीफों के संकेत हैं जो मरने के बाद सूक्ष्म शरीर में आत्मा को होंगी। इसी तरह एक बार मैं कलकत्ता मेल पर लाहौर से सवार हुआ तो उस डिब्बे में एक लालाजी बैठे थे। पता चला कि शराब का बक्स लेकर पटियाला जा रहे हैं। अपने साथी से बातचीत के दौरान कहने लगे कि मेरा जवान लड़का मर गया, मगर मरने से पहले बोला, देखी ओए मारी ना। यह हमारी समझ में नहीं आया कि उसने ऐसा क्यों कहा। मैं खामोश रहा। हुजूर महाराज जी फरमाया करते थे कि जीव कर्म करते समय अंधा हो जाता है, यह नहीं देखता कि इसका क्या नतीजा होगा। 10 अक्टूबर 1951। आज मिस्टर जे बी रेपलोगल और मिस लुइस हिलगर अमेरिका से हवाई जहाज में बंबई और फिर अमृतसर से होते हुए दोपहर को तीन बजे के करीब डेरा पहुंचे। आना तो उन्हें एक दिन पहले था, मगर कहने लगे कि बंबई पहुंचकर हवाई अड्डे पर उनके जहाज के यात्री रोक लिए गए। किसी बड़े आदमी की रिश्तेदार स्त्री भी उनमें रोक ली गई थी। रास्ते में एक रात इंपीरियल होटल दिल्ली में ठहरे और फिर जब सुबह के समय अमृतसर में हवाई जहाज से उतरे तो सरदार जसवंत सिंह क्लेयर अपनी कार में राजा सांसी हवाई अड्डे पर तशरीफ ले आए थे। उनको कार में घर लाकर स्वागत किया और वहां से कार में ही डेरा आए। उनको गेस्ट हाउस की ऊपर की मंजिल के कमरों में जगह दी गई। खाना पकाने वाले रख दिए गए और अमृतसर और जालंधर से उनके खाने पीने का सब सामान मंगवा दिया गया। अलग खाना बनवाकर खाते हैं, जिसमें अधिकतर मेवे, बिस्कुट, डबल रोटी, मक्खन, शहद, संतरे का रस, पपीता, काजू आदि शामिल होते हैं। साहिब बहादुर एक महीने तक वापसी का इरादा रखते हैं। हालांकि उनकी उम्र सत्तर साल की है तो भी उनको किसी बड़ी कंपनी में बहुत अच्छी तनख्वाह पर दोबारा नौकरी मिल रही है। जितने दिन वह यहाँ रहेंगे वे लोग उनके यहाँ रहने के दिनों का वेतन भी देंगे। साहिब बहादुर ने आने से पहले बंबई से एक रेफ्रिजरेटर भी खरीद कर पहुंचा दिया था।
जिसमें वे अपना पानी, मेवा, खाने की दूसरी चीज़ें ठंडी करने के लिए रखते हैं। रेफ्रिजरेटर स्वीडन का बना हुआ है। साहिब बहादुर ने अमेरिका से बिजली का, रोशनी आदि का बहुत सा सामान भी डेरा भेज दिया है, जो यहाँ दिसंबर में पहुंचेगा। उसके लिए एक 12 बाय 12 फुट का कमरा बनवाकर उसमें मशीनरी लगवा दी जाएगी। वहाँ से बिजली की तारों के ज़रिए ऊपर की मंजिल में उनके रहने की जगह में रोशनी और गर्म पानी का प्रबंध होगा। वह इस बात से बड़े निराश हैं कि हुजूर बोल नहीं सकते। उम्मीद है कि नवंबर के पहले हफ़्ते में हुजूर स्वस्थ हो जाएँगे। डॉक्टरों का विचार है कि तब तक तबीयत ठीक हो जाएगी। अब धीरे धीरे सेहत ठीक हो रही है, मगर भोजन ना खा सकने के कारण सेहत में सुधार बहुत ही धीरे धीरे हो रहा है। मिस साहिबा शिकागो निवासी डॉक्टर स्टोन की भांजी हैं और उनकी सेक्रेटरी भी हैं। वे बहुत हंसमुख हैं। उनके अभ्यास का यह हाल है कि सत्संग में शायद सत्संग करने वाले का एक शब्द भी उनकी समझ में ना आता होगा, मगर चौकड़ी लगाकर ऐसा दृढ़ आसन जमाकर बैठती हैं कि सत्संग की समाप्ति तक बिल्कुल हिलती डुलती नहीं। उनका इतनी दूर से आना उनके प्रेम की निशानी है। प्रोफेसर जगमोहन लाल जी सरदार बहादुर साहिब के आदेश अनुसार उनको सत्संग और रूहानी बातचीत से खुश रखते हैं। मैं भी कभी कभी उनके आराम की व्यवस्था देखने के लिए उनके यहाँ हो आता हूँ। वह खुश नज़र आती हैं। ऐसा नहीं लगता कि उन्हें किसी प्रकार की तकलीफ़ है। 14 अक्टूबर 1951। आज इतवार के दिन बंबई के railway liaison officer Shri Brijlal Kapoor America के रहने वाले मिस्टर जेरी एफ सेफिंस को हुजूर के दर्शन के लिए अपने साथ डेरा लेकर आए। Mister Stephens US information service की ओर से एडल्फी बिल्डिंग तीन क्वींस रोड, बंबई में स्थित अमेरिकन कॉन्सुलेट में कार्यरत हैं। वह डेरा हवाई जहाज़ द्वारा पहुँचे और कल ही हवाई जहाज़ से बंबई वापस जा रहे हैं। चूँकि उन्हें जल्दी अमेरिका वापस जाना है, इसलिए उन्होंने आने में जल्दी की, जबकि हुजूर उनसे बातचीत नहीं कर सकते। जवान आदमी हैं, उनको इन अमेरिकन लोगों के साथ ही ठहरा दिया गया। हुजूर के दर्शन करने ये तीनों दोपहर बारह बजे आए, मगर कोई बातचीत ना हो सकी।
15 अक्टूबर उन्नीस सौ इक्यावन। रात के वक्त श्री सेफेंस को नाम दिया गया और अगले दिन वे मेरे साथ कार में अमृतसर तशरीफ ले गए, ताकि वहां से दिल्ली के लिए शाम को पाँच बजे का हवाई जहाज पकड़ लें और वहां से अगले दिन सुबह सवेरे चार बजे हवाई जहाज में ही बंबई चले जाएं, क्योंकि 16 अक्टूबर को उनकी दफ्तर में हाजिरी थी। रास्ते में उन्होंने अपने जीवन की कहानी सुनाई जिसमें बड़ा दर्द भरा था। कोई कौम चाहे कितनी अमीर हो, सुख दुख तो जीवन में बना ही रहता है। उनसे पता चला कि उनके पिता बड़े अमीर थे, मगर वे उनके बचपन में ही मर गए। उनकी माता ने दूसरी शादी कर ली। वह तो खैर संतान के लिए ज्यादा बुरा ना होता, मगर दुर्भाग्य से उनकी माता एक नकली गुरु के चंगुल में फंस गई, जिनकी अमेरिका और कैलिफोर्निया में काफी संख्या रहती है। उस नकली गुरु ने धीरे धीरे उस स्त्री से सारा धन ले लिया और जब वह बिल्कुल गरीब हो गई तो कहने लगा कि परमात्मा का आदेश आया है कि तुम अपने देश को वापस चली जाओ। उसके बाद जब सेफिंस की उम्र तेरह साल की थी, उनकी माता को एक और गुरु मिल गया, जिसने उसको यह सलाह दी कि परमात्मा का आदेश है कि घर बार, बाल बच्चे, पति जायदाद सबको त्याग दो। उसने ऐसा ही किया और बच्चे छोड़कर चली गई। अब तक पता नहीं कि वह जिंदा भी है या नहीं, और अगर है तो कहाँ है। सेफिंस ने किसी फर्म में नौकरी की और साथ ही बिजली और रेडियो का काम भी सीखते रहे। जब सीख लिया तो जहाज़ों में रेडियो पर काम करने लगे। तीन साल के बाद उन्हें अमेरिका की डिप्लोमेटिक सर्विस में ले लिया गया। अब उनके बीवी बच्चे हैं और खुशहाल हैं, मगर पहले जिंदगी में बड़ी मुसीबत उठाई। उनके जाने के बाद सांगली के भूतपूर्व राजा साहिब श्रीमंत चिंतावन राव पटवर्धन और उनकी रानी श्रीमती सरस्वती बाई पटवर्धन दिल्ली से तशरीफ लाए। इनका सामान ब्यास रेलवे स्टेशन से लाने के लिए ट्रक और इनको लाने के लिए कार रवाना की गई। इन्हें बाहर वाली कोठी की निचली मंजिल में ठहरा दिया गया, क्योंकि ऊपर वाली मंजिल में अमेरिकन लोग ठहरे हुए हैं। हुजूर महाराज जी उनसे भी बात नहीं कर सकते थे, क्योंकि उनका गला बैठा हुआ है। उनको हर रोज दिन के बारह बजे और शाम को पाँच बजे दर्शन होते थे और उनके साथ ही श्री रेपलोगल और मिस लुइस भी आते रहे, मगर बातचीत नहीं हो पाई। केवल चुपचाप बैठकर और माथा टेक कर चले जाते।
एक दिन उन्होंने मुझे और प्रोफेसर जगमोहन लाल आदि चार पाँच आदमियों को खाने पर बुलाया। आज रात को डॉक्टर बलवंत सिंह जी ने मुझे खबर दी कि हुजूर का बायां फेफड़ा कमज़ोर है। हमारी सारी कोशिश के बावजूद हम उनकी बीमारी को काबू में ना ला सके। कई वर्षों से हुजूर के बाएँ फेफड़े में एक गांठ थी। अब इस कमजोरी में वह फैलती चली गई और क्षय रोग यानी टीबी बढ़ता ही गया। उनकी छाती के एक्सरे से पता चलता था कि रोग फेफड़ों को खोखला करता जा रहा है। उनको स्ट्रेप्टोमाइसिन के इंजेक्शन दिए जाते रहे, मगर बीमारी ना रुकी और फेफड़ों में बलगम बढ़ता ही चला गया। यहाँ तक कि छाती में बलगम अटक जाता और उनको कई घंटे तक बड़ी मुश्किल से सांस आता। कमजोरी बहुत थी, इस कारण वह बलगम को जोर से निकाल ना सकते थे। कई कई घंटे कष्ट के बाद धीरे धीरे बलगम निकलता और उनको सुख से सांस आता। दिन में एक दो बार और रात को एक दो बार ऐसी हालत होती। वे इसे धैर्य से सहन करते रहते। मैं दोपहर को बारह बजे डाक लेकर जाता तो कई बार ऐसी ही हालत हो जाती थी और जब तक उन्हें राहत नहीं मिलती थी, मैं बाहर बरामदे में इंतजार करता था। जब बलगम निकल जाता तो वे काम करने के काबिल हो जाते थे। डॉक्टर साहिब और डेरा के अन्य लोगों ने मुझसे कहा कि हुजूर से पूछकर डेरा के भविष्य का प्रबंध कर लो। मैंने हुजूर से निवेदन किया तो उन्होंने कहा, उनसे कह दो कि अभी धीरज रखें। जब बलगम निकल जाता तो वे स्वस्थ मालूम होते, मगर बातचीत बहुत धीरे धीरे करते थे। कान उनके मुँह के पास ले जाकर बात सुननी पड़ती थी। फिर भी पंडित लालचंद, उनके दोनों सेवादार, गांधी और मनोहर लाल और डॉक्टर बलवंत सिंह उनकी बातें समझ लेते और मैं भी समझ लेता था। 22 से 23 अक्टूबर उन्नीस सौ इक्यावन। सुबह के आठ बजे अभी मैं स्नान के लिए कपड़े उतार ही रहा था कि हुजूर के दोनों सेवक श्री गांधी और मनोहर लाल मेरे पास आए और कहने लगे कि जल्दी चलो, हुजूर याद कर रहे हैं। मैं कपड़े पहनकर भागा भागा गया तो हुजूर बाहर के कमरे में चारपाई पर लेटे हुए थे। फरमाया कि वसीयत तैयार करके लाओ। मैंने पूछा, किसके हक में? उन्होंने कहा कि सरदार चरण सिंह के हक में। मैंने और कुछ नहीं पूछा क्योंकि मुझे मालूम था कि हुजूर अपना सारा परमार्थी हिसाब किताब सरदार चरण सिंह ग्रेवाल सुपुत्र सरदार हरबंस सिंह के नाम पहले से ही मेरे द्वारा करवा चुके थे।
मैं अपने कमरे में वसीयतनामा लिखने लगा कि एक आदमी आया और कहने लगा, जल्दी लाओ। मैंने कहा कि अभी तैयार नहीं हुआ। फिर दूसरा आया तो मुझे जो कुछ समझ में आया लिखकर जल्दी जल्दी ले गया। ऐसी दशा नहीं थी जैसे कोई जल्दी इस संसार से जाने वाला हो। वहाँ श्री दरियाई लाल, सरदार गुरदयाल सिंह, डॉक्टर बलवंत सिंह, पंडित लालचंद आदि मौजूद थे। मैंने सबसे पहले वसीयतनामे पर डॉक्टर साहिब से लिखवाया कि हुजूर अपने पूरे होश हवास में हैं। बाद में सब मौजूद लोगों के सामने वसीयतनामे को हर्फ बहर्फ यानी एक एक अक्षर विस्तार पूर्वक पढ़कर सबको और हुजूर सरदार बहादुर साहिब को सुनाया। बाद में उनके सामने रखा तो उन्होंने ऐनक मांगी और ऐनक लगाकर सारा मजमून हर्फ बहर्फ शुरू से आखिर तक ध्यानपूर्वक पढ़ा और वहाँ मौजूद सब लोगों के सामने अपने हस्ताक्षर किए। बाद में उन लोगों ने भी हस्ताक्षर किए और मैं वसीयतनामा पूरा करके वापस ले आया। मगर हुजूर की तबीयत कोई विशेष रूप से खराब मालूम नहीं होती थी। बाद में पता चला कि डॉक्टर बलवंत सिंह ने सुबह ही उनके फेफड़ों का निरीक्षण किया था और उन्होंने हुजूर से विनती की थी कि पहले तो केवल बायां फेफड़ा खराब था, मगर अब दाईं तरफ भी बीमारी चली गई है। आपकी हालत ठीक नहीं है। अगर कुछ लिखना हो तो जल्दी लिख दीजिए। उस पर यह सब लिखा पढ़ी की गई। इसके बाद दोपहर को अमेरिकन लोग और राजा साहिब सांगली दर्शन के लिए आए, मगर ठीक से याद नहीं है। हाँ, इतना ज़रूर याद है कि मैं शाम को तीन चार बजे के बीच हुजूर के पलंग के पास बैठा हूँ और हुजूर को सांस की सख्त तकलीफ है, क्योंकि बलगम छाती में रुका हुआ है। हुजूर को गर्मी लग रही है। हुजूर ने कुर्ता भी उतारा हुआ है, केवल धोती में लेटे हुए हैं। मुझे कमीज पजामे में पंखे की हवा से सर्दी सी लग रही है। हुजूर की पसलियों में कुछ भी मांस नहीं रहा है। हर एक पसली अलग अलग दिख रही है। इस पर भी हुजूर हम लोगों से बातचीत कर रहे हैं। मरने का उन्हें कोई डर नहीं है। बीबी रल्ली ने पूछा, मैं कहाँ रहूँ? फरमाया, डेरा में। मनोहर और गांधी को भी यही आदेश दिया और मुझे दो संदेश दिए। एक तरन तारन वाले भाई देवा सिंह के नाम, दूसरा अपने उत्तराधिकारी के नाम कि उनको निजी तौर पर बताना जो मैंने बाद में बता दिए।
भाई देवा सिंह को तो लिखकर दे दिया कि आप खूब भजन करो, खूब रस आएगा और ऐसा ही संदेश सरदार चरण सिंह जी को भी दिया गया। तरन तारन वाले संत को यह भी कहा गया कि आप जगह जगह संत मत का प्रचार करो। इसके बाद मैं रात को आठ बजे दोबारा गया। विनती की कि मैंने तीन साल तक दौड़ धूप करके सारी जायदाद का प्रबंध करके अब शांति की सांस लेनी शुरू की थी कि आप जा रहे हैं और फिर वही बखेड़ा शुरू हो जाएगा। आपकी जगह संभालने वाले बिल्कुल नए हैं। जवाब दिया कि धीरज रखना। देखो, मालिक क्या मौज करता है। यह मेरी उनसे अंतिम भेंट थी, मगर उस समय मेरा यह विचार ना था कि वे इतनी जल्दी चले जाएँगे। रात को दो बजे के करीब पंडित लालचंद धर्मानी से, जो दिन रात आपकी बीमारी के समय में मौजूद रहते थे, पानी लेकर पिया और कहने लगे, लालचंद, यह देह नाकारा हो गई है, इसको क्या करना है, इसको छोड़ दें। इसके बाद ढाई बजे दाईं करवट ली और कुछ क्षण में ही अंतर्ध्यान हो गए। संसारी लोग मरते समय हाय पुकार करते हैं, मुझे रख लो। संत कहते हैं, मुझे जाने दो। मौलाना रूम ने फरमाया है, मर्ग की अज़ां जुमला हैबत दरंद, मे कुनंद ई कौम बर ऊ रीश खंद। यानी मौत जिससे सब लोग डरते हैं, इस बिरादरी के लोग उस पर हँसते हैं। यह क्यों? क्योंकि ये जीते जी ही मर लेते हैं। दुनिया से किसी प्रकार का मोह नहीं रखते, दिल से दुनिया को निकाला होता है। वक्ते मर्ग चू ताबूते मन रवां बाशद, मगरी व मगो दरेग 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 आ बाशद की दरबंद देव उफ्तादा। यानी जब मौत के बाद मेरी अर्थी उठाई जाए तो रोना नहीं और ना यह कहना कि हाय अफसोस, यह रोना धोना तो उनके लिए है जो काल के जाल में है। उनतीस अक्टूबर उन्नीस सौ इक्यावन। सरदार बहादुर जी के पुत्र जसवंत सिंह कल रात 28 अक्टूबर को फरमाने लगे कि उनके जाने से एक खालीपन पैदा हो गया है। यह सच है, मैं तो इसका बहुत अनुभव करता हूँ। पंडित लालचंद जी ने फरमाया, आ कदै बशिकस्त व आ साकी नमाद, यानी वह सुराई टूट गई और वह पिलाने वाला ना रहा।